दिल्ली में और देश भर में कोरोना की केसे अब कम हो रहे हैं और हम सब देख रहे हैं कि किस तरह से रोजाना का जो पॉजिटिविटी रेट है वो भी अब 0.1% से लगातार नीचे चल रहा है पिछले कई हफते से तो ऐसे में आज डीडियमे की बैठक हुई और सब इस बात पर सेहमत थे कि अब हमें इस बारे में भी निर्ड़े लेना चाहिए कि जैसे जैसे एकॉनमिक आक्टिविटी खुली है और करीब-करीब दिल्ली में सारी अक्टिविटीज खुल गई है वे एकॉनमिस से समबंदित वैसे ही अब हमें एजुकेशन की अपनी आके होती है वो कभी भी घर पे बैठके ऑनलाइन कमराओं में ऑनलाइन बैठके तो होई नहीं सकती है और सब मानते हैं कि एजुकेशन का काफी नुकसान हुआ है इसलिए आज इस पारे मिन रिने लिया गया कि दिल्ली में स्कूल, कॉलेज, कोचिंग एक्टिविटीज शु हो तो एक सितंबर से दिल्ली में नमी से बार्वी के स्कूल और उस एज ग्रूप के बच्चों की कोचिंग या उससे बड़े बच्चों की कोचिंग सेंटर्स और सासा सभी कॉलेजिज खोलने के लिए इजाज़त दे दी जाएगी और सभी कॉले जा सकते हैं, उनिवस्ट जो भी स्कूल खोला जाएगा, जो भी कॉलेज खोला जाएगा, कोचिंग इस्टिटूट खोला जाएगा, वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग का बहुत सकती से पालन हो और किसी भी बच्चे को बाध नहीं किया जाएगा स्कूल आने के लिए। स्कूल कॉलिज ब्लेंडेड बोड में चलेंगे अगर पैरेंट्स की पर्मीशन नहीं है बच्चों को स्कूल बलाने के लिए पैरेंट्स की पर्मीशन जरूरी होगी है और अगर पैरेंट्स की पर्मीशन नहीं है तो किसी बच्चे को फोर्स नहीं किया जाएगा या उसको एवज में उसके absent count नहीं किया जाएगा कि कोई बच्चा अगर स्कूल नहीं आया है इस class group का अभी तक हमने analysis किया था कि पूरे देश में जैसे जैसे case कम हुए है वैसे वैसे कई राज्यों ने स्कूल खोलने के प्रियोग किये हैं पांच राज्यों में तो नरसरी से लेके और बार्मी तक के सभी स्कूल खोल दिये गए हैं करीब एक दरजन राज्ये हैं जिन्होंने छटी से बार्मी के स्कूल खोले हैं बाकी जगह नमी से बार्मी के स्कूल खोलने के किया गया है लगबग लगबग सभी जगह स्कूल खो प्रोटोकॉल्स का किस तरह से पालन हो पाता है, इसके बाद मिनने लिया जाएगा, अभी उसमें कोई निने के लियागा. सार, स्कूल के जो टीचर्स है दिया, इन तरी के से वैक्सिनेट हो चेता है? जब हमने कॉल आई थी, तो हजारों लोगों ने अपने कमेंट्स भेजे थे, और लगबग लगबग 70% लोग कह रहे थे कि स्कूल कॉलेज खोल देने चाहिए, और बाकी सब भी कह रहे थे कि जन्हों ने कहा था कि अभी रुके उनका भी मानना था कि स्टेगर तरीके से खोल स्कूल ना खोलने के पक्षमे तो बहुत रिमोट बतलब बहुत ही कम लोग थे हमने पिछले एक महीने में दिल्ली के टीचर्स को वैक्सिनेट कराने के लिए स्पेशल ड्राइब चलाए हैं और सरकारी स्कूलों का करीब-करीब 98% टीचर टीचर एंड आल स्टाफ कम से कम स्टाफ की संख्या बहुत हाई है जिन्होंने ले ली है हमने सबको एडवाइज भी किया है सबको और भी करेंगे कि कोई भी व्यक्ति ऐसा ना बचे जिसको वैक्सिनेशन नहीं हुआ है पर जो चैनले लिए उसके ली पूरे प्रोटकॉल की तरफ जा रही होंगे एक बार आज नने लिया गया है उसके बाद प्रोपर प्रोटकॉल जो जारे होंगे उसके बच्चे इनए आना चाहते हूं की बीघ्ट को बीच्ट परसेजर सरकार के द्वारा दिये जाएंगे और स्कूल्स को भी कहा जाएगा कि विकेट परिस्तितियों में या ऐसी परिस्तितियों में जो उनफॉर्सीन है उसके लिए वो खुद भी निने ले सके उसमें बिसीन हैं इसा नहीं होगा ऑनलाइन क्लासिज के लिए किसी बच्चे को मना ने किया जाएगा बिना पैरेंट की पर्मिशन के किसी बच्चे को फोर्स नहीं किया जाएगा बलाएंगे नहीं है एक्सपर्स तो खुद मान रहे थे कि स्कूल अब खोल देने चाहिए पिछली बार भी जब एक्सपर्स के साथ बात हुई थी मीटिंग में उस वक्त भी उनका कहना था कि अज भी सब लोगों ने रिपीट किया कि बच्चों को इसका खत्रा कम से कम है उनको और जाद है जैसे जैसे बच्चों की उम्र कम है उतना खत्रा इंफेक्शन होने का उतना ही कम है वो पूरे सोशल डिस्टेंसिंग के तहट क्लासिस कैसे चलेंगी हर एक स्कूल अपना विरस्ता बनाएगा थैंक यू